बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाएंगे झटपट से केक बच्चों के लिए बिना oven और बिना पतीली के। इसके लिए हम लेंगे आधा कप मैदा। इसके साथ हम लेंगे आधा कप ही पिसी हुई चीनी। आपने पिसी हुई चीनी लेनी है, साबुत चीनी नहीं लेनी, वो बहुत मोटी होती है और केक में मिक्स नहीं होती। और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा कप कुकिंग ऑयल, कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं आज आप जो रेगुलर घर में यूज़ करते हैं, और एक अदद अंडा। और इन सब चीज़ों को हम मिक्स करने से पहले इसमें डालेंगे दो ड्रॉप कोको एसेंस। आप चाहें तो वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं, क्योंकि एसेंस डालने से अंडे की स्मेल नहीं आती केक से, इसलिए हम इसमें लाजमी कोई सा भी एसेंस डालते हैं। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हमने इसमें कोई एसेंस ही डालना है। और इसको झटपट से हैंड विस्क से मिक्स कर लेंगे अच्छे से कि इसमें कोई भी गुठली ना रह जाए। मैंने मैदा पहले से छान के रखा हुआ था, इसलिए इसमें डालने से पहले मैंने नहीं छाना। और ये देखिए हमारा बैटर तैयार है। और इस बैटर को तैयार करने के बाद हम प्री हीट करेंगे अपने सैंडविच मेकर को। जी हाँ, हम ये झटपट से केक बनाएंगे अपने सैंडविच मेकर में। हम पाँच मिनट के लिए अपने सैंडविच मेकर को ऑन करेंगे, इसको बंद कर देंगे इसका ढकना, और इसकी जब तक ग्रीन लाइट जलेगी समझे तब हमारा सैंडविच मेकर प्री हीट हो गया है। जब हमारे सैंडविच मेकर की ग्रीन लाइट जल जाएगी तो उसके बाद हम इसमें अपना बैटर डालेंगे जो हमने तैयार किया है। तो पाँच मिनट हो चुके और अब हम इसमें डालेंगे अपना केक का बैटर जो हमने बनाया था। और इसको अच्छा सा लुक देने के लिए मैंने एक टेबलस्पून निकाल लिया था अपने केक बैटर का, और उसमें थोड़ा सा कोको पाउडर ऐड कर दिया था कि उसमें उसका कलर चेंज हो जाए, ताकि बच्चों को चॉकलेट फ्लेवर अच्छा लगता है केक में। तो मैंने ऊपर थोड़ा थोड़ा सा डालकर उसको स्प्रेड कर दिया था हल्का सा, कि ऊपर अच्छा सा डिज़ाइन आ जाए। तो ये देखिए हमारा सैंडविच मेकर में बना हुआ मज़ेदार सा केक तैयार है। बच्चों को केक्स बहुत पसंद होते हैं और रोज़ रोज़ माइक्रोवेव में या oven में बनाना बहुत डिफ़िकल्ट लगता है, इसलिए ये झटपट से हम थोड़ा सा बैटर बनाकर बच्चों के लिए, नाश्ते के लिए या उनके लंच बॉक्स के लिए हम मज़ेदार से ये रेसिपी बना सकते हैं। चाहे तो बच्चों को ऊपर क्रीम लगाकर सर्व कर दें या इस तरह भी बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं, क्योंकि ये केक बहुत ही मज़े के होते हैं। मेरे घर में हमारे बच्चों को बहुत ही पसंद है। मैं मोस्टली जब भी बच्चे कहते हैं कि नाश्ते में हमने केक खाना है तो मैं उनको यही केक बना के देती हूँ।
आई होप आपको हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी सिंपल सी पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूला करें। आपके सब्सक्रिप्शन और आपका लाइक हमें हिम्मत देता है। लाजमी रेसिपी को लाइक किया कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने राय का इजहार ज़रूर किया कीजिए कि आपको और कौन सी नई रेसिपी की ज़रूरत है जिसको हम सिंपल कर दें। इंजॉय कीजिए, ख़ुद भी, बच्चों को भी इंजॉय करवाइए और ये मज़ेदार सा नाश्ता झटपट से तैयार है। दूध के साथ बच्चों को लाजमी दें। अल्लाह हाफिज़।